नमस्कार दोस्तों, जय गुरु गोरखनाथ, जय महाकाल, जय महाकाली, हर हर महादेव। आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Shabar mantro ki shakti में। दोस्तों सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आज मैं इस वीडियो, वीडियो के अंदर आपको एक ऐसा भूत भगाने का मंत्र, भूतों को मारने का मंत्र बताने वाला हूँ। उससे आप भूत भगा भी सकते हैं और भूतों की पिटाई भी कर सकते हैं। दोस्तों आपका कोई मित्र या आपका कोई शिष्य या आपका कोई भगत या फिर आपका कोई सगा संबंधी इस प्रॉब्लम से, भूत बाधा से बहुत ज़्यादा परेशान है, भूत प्रेतों का इलाज कराने के बाद वो फिर भी बार बार से मतलब कि आता जा रहा है, फिर आता जा रहा है, फिर आता जा रहा है। आपने काफ़ी बार कोशिश की है, काफ़ी प्रयास करने के बाद वो फिर आ रहा है। अगर ऐसी ही प्रॉब्लम है तो आज ये वीडियो आपके लिए है। मैं इसमें आपको ऐसा मंत्र बताने वाला हूँ जिसकी सहायता से आप भूत प्रेतों की पिटाई करके उन्हें हमेशा के लिए भगा सकते हैं और भूत प्रेतों को मार सकते हैं। दोस्तों तो चलिए हम हमारी वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको पहले ही स्टार्टिंग में बता चुका हूं कि भूत को मारने का मंत्र बताने वाला हूं। दोस्तों पहले आप मंत्र सुन लीजिए, मंत्र क्या है। तो मंत्र इस तरह से है: ओम नमो आदेश गुरूको हनुमंत वीर बजरंगी, वज्रधार डाकनी शाकिन शाकिनो भूत प्रेत जिद खईश को ठोक ठोक मार मार नहीं मारे तो निरंजन निरंकार की दुहाई, निराकार की दुहाई। दोस्तों मैं एक बार फिर से मंत्र रिपीट कर दे रहा हूँ। ये मंत्र थोड़ा बोलने में अजीब लगता है लेकिन बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली मंत्र है। अगर ये सिद्ध हो जाता है तो आप किसी को भी भूत प्रेत बाधा से मुक्ति दिला सकते हैं। ओम नमो आदेश गुरूको हनुमंत वीर बजरंगी, वज्रधार डाकनी शाकिनो भूत प्रेत जिद खईस को ठोक ठोक मार मार नहीं मारे तो निरंजन निराकार की दुहाई। दोस्तों ये मंत्र था जो मैंने बताया, स्क्रीन पे दिख रहा है। कभी-कभी बोलने में कुछ मिस्टेक हो जाती है, आपको सुनने में गलती हो जाती है, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिए और इस मंत्र को सिद्ध करके आप किसी को भी भूत प्रेतों से छुटकारा दिला सकते हैं। तो इसकी विधि क्या है दोस्तों, ये किसी भी शुक्ल पक्ष के यानी कि चानन के पहले शनिवार के दिन से आरंभ करके 21 दिनों तक हनुमान जी की प्रतिमा के सामने या मूर्ति के सामने, हनुमान के मंदिर में या फिर अपने घर में विधिपूर्वक पूजन करे और सुबह के समय 121 बार, यानी कि डेली नित्य डेली सुबह के टाइम 100, या आप सुबह कर सकते हैं या फिर आप रात्रि में कर सकते हैं। 121 जंग, अ, संख्या में इस मंत्र का जाप करना है 21 दिन तक, ठीक है।
और उसके बाद फिर आपको क्या करना है, जब यह मंत्र सिद्ध हो जाएगा तो चौराहे की ककड़ी अथवा उड़द को इस मंत्र से आमंत्रित करके भूत प्रेत रोगी के शरीर पर मारे तो भूत मर जाता है। दोस्तों कंकड़ी क्या होती है, यानी कि छोटे छोटे पत्थर होते हैं ना, जो जो चौराहे के पत्थर होते हैं, छोटे छोटे कंकड़ होते हैं, उनको बोलते थे कंकड़ी। तो या फिर आप उड़द भी ले सकते हैं, उड़द की दाल होती है वो भी ले सकते हैं। तो उसको मंत्र पढ़ें, उस पर फूंक मारें और जो भी रोगी है जिस पे भूत प्रेत बाधा है उस पर वो मारे। जैसे उसके शरीर पर मारेंगे तो हनुमान जी उनके खूब पिटाई करेंगे अपने मुगदर से, अपनी गदा से, और अब भूत प्रेत मजबूर हो जाएगा उसको छोड़ने के लिए। आप चाहे तो ग्रहण में इस मंत्र का 108 बार जाप करके सिद्ध कर सकते हैं। होली दीपावली पर आप इस मंत्र का 11-11 माला जाप करके सिद्ध कर सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा आपको कुछ समझ नहीं आया तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको telegram के ग्रुप का लिंक लिंक मिल जाएगा, उसे ज्वाइन करके वहाँ पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिए और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि इस वीडियो का ज़्यादा से ज़्यादा लोग फ़ायदा उठाएं और आपको इसका पुण्य प्राप्त हो सके। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिए। आज की हमारी वीडियो में इतना था। हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आप लोगों का दिन शुभ रहे। आदेश।